हर्याना के किसान हो या युवा उनका भविश्य भाजपा सरकार में ही सुरक्षीत है बिते दस साल में हर्याना में भाजपा की सरकार है हमारी सरकार पर हमारे मुक्यमंत्री पर ब्रस्टाचार के कोई आरोप नहीं लगे यहां भाजपा सरकार ने सरकारी नोक्रियों में खर्ची और पर्ची को बंद किया आठ अक्टुबर के बाद भाजपा की नई सरकार एक बार फिर नव जवानों के लिए हजारों नए अवसर बनाएगी यहां युवाओं को बहुत बड़ी संख्या में नए रोजगार मिलेंगे साथियों सोनी पत पानी पत की ये पूरी बेल्ट अवसरों से भरी है यहां पर हो रहे विकास कारिय इस पूरे छेत्र को आधुनिक पहचान दे रहें बाजपा सरकार ने सोनी पत तक मेट्रों के विस्तार को स्विकृति दी है आज जिस तरह इस छेत्र में भाजपा ने नए हाइवे बनवाए है उस मामले में तो एक छेत्र सबसे कनेक्टेड़ी का इलाकों में से एक बन रहा है हर्याना के किसान हो या युआ उनका भविश्य बाजपा सरकार में ही सुरक्षीत है बिते दस साल में हर्याना में भाजपा की सरकार है हमारी सरकार पर हमारे मुक्यमंत्री पर ब्रस्टा चार के कोई आरोप नहीं लगे यहाँ भाजपा सरकार ने सरकारी नोक्रियों में खर्ची और पर्ची को बंद किया आठ अक्तुबर के बाद भाजपा की नई सरकार एक बार फिर नव जवानों के लिए हजारों नए अवसर बनाएगी यहाँ युवाओं को बहुत बड़ी संख्या में नए रोजगार मिलेंगे साथियों सोनी पत पानी पत की यह पूरी बेल्ट अवसरों से भरी है यहाँ पर हो रहे विकास कारिय इस पूरे छेत्र को आधुनिक पहचान दे रहे हैं बाजपा सरकार ने सोनी पत तक मेट्रों के विस्तार को स्विकृति दी है आज जिस तरह इस छेत्र में भाजपा ने नए हाइवे बनवाए है उस मामले में तो एक छेत्रा सबसे कनेक्टेडी का इलाकों में से एक बन रहा है